कि अलो कैसे हैं आप आज मैं आप को दिखाने जा रही हूं यह एक सिंगोनियम की बेल है यह देखिए सिंगोनियम आप सबको पता ही है सिंगोनियम की के प्लांट्स जो है वो एर प्यूरिफाइब होते हैं और यह देखिए यह सिंगोनियम की ही एक वेराइटी है बहुत सारी वेराइटी इसके आती है उसके उपर मेरा एक अलग से वीडियो है वो आप देख सकते हैं और यह सिंगोनियम की बेल जो मैंने यहां लगा रखी है इसके बहुत ही बड़े साइज के पत्ते हैं और इनके जो पार्ट्स है मैं आपको दिखाती है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, एक ही leaves के इतने सारे parts ही होते हैं यह देखे यह बहुत ही बड़ा एक पत्ता बन जाता है और इसको अगर आप किसी पेड के सहारे लगा देते हैं जैसे यह मैंने लगा रखी है यह लक्षमी तरू का पेड़ है तो इसकी roots इस पर रहती है और यह बहुत ही healthy रहती है यह देखिए इसके उपर यह चड़ गई है पूरा और यह आपने पार्क वगरा में और बहुत लोगों ने घरों में भी लगाई हुई होती है आपने देखी होगी इसके पत्ते इसलिए बहुत ही बड़े हो गए है क्योंकि जैमीन में लगी हुई है और इसमें जो मैंने एक नई चीज देखी जो मैं आपको दिखाना चारी हूँ वो है यह जो मुझे कभी नहीं पता था कि सिंगोनियम की बेल के अंदर फूल भी आता है यह मैंने देखा तो फस्टाइम मुझे समझनी आया था कि यह क्या है दूर से तो एक बर्ड दिख रही थी मुझे छोटी सी यह देखें यह सिंगोनियम का फूल है और अभी अभी आंधी आया थी तो यह उससे टूट भी गया है यह मैं आपको दिखाते हूँ पास से दिखाए दिया इसके अंदर कुछ यह बेबी कॉर्ण के टाइप कर दिख रहा है यह और इसकी लंबाई काफी है मेरी फिंगर से भी ज़्यादा और यह बहुत ही खुबसूरत दिख रहा है यह ऐसे एक स्टिक के थूरू इस पे लगा हुआ था और भी जो आये हैं वो मैं आपको दिखाती हूँ इसके अलावा भी है यह ऐसे उपर बंच में आ रहे हैं यह देखिए यह लगे हुए हैं दिख रहे हैं आपको एक यह है एक यह है ऐसे यह बहुत सारे इसकी टॉप में आ गए हैं जो बहुत ही सुन्दर दिख रहे हैं और यह फूल तो मुझे बहुत ही सुन्दर लगा मैंने कभी सोचा नहीं था कि इसमें फूल भी आता हैं बहुत खुबसूरत यह बेल मुझे वैसे भी बेहद पसंद है सिंगोनियम का प्लांट मुझे बहुत पसंद है यह हमेशा एवर ग्रीन प्लांट है और हवा को भी शुद रखता है यह आप इंडोर आउटडोर दोन यह बहुत ही खुबसूरत है और यह इसका फूल फ्लावर बहुत सुनर है यह देखिए